जैहिन दोस्तों आज हम आए हैं एक बहुत ही युनीक जगा पर जिसका नाम है बोरा केव यह भारत की एक लोती इस तरह की कोई गूफा है और यह आंद्रा और उडिसा के बोल्डर पर वहीं आराकू वैली में स्थित है और इसे भारत की सबसी लंबी या गहरी कह सकें केव होने का भी इताप राता है यह लगबग 300 विट के आसपास इसकी जो लंबाई है तो इसमें आप जब एंटर करते हैं तो बहुत ही चूने पत्थर से बने हुए विविन प्रकार की प्रतिमाएं दिखती हैं और अलग-लग तरह के लेवल्स में आपको अलग-लग तरह के कुद्रत के करिश्में इसमें दिखेंगे इसमें एक बहुत ही दिल्चस्ब कहानी है कि किसी की गाएं एक बार यहां पर चरते हुए गिर गई और वो लगबग इस गूफा में गिरी और जब वो ढूंडते हुए आया आदमी तो वहां उसकी गाएं जिंदा थी और उसको कुछ शिवलिंग प्रगार के रूप दिखें जबसे यहां के आसपास के ट्राइबल्स में ये जगा का बहुत ही पूजनिय महत्वा है तो आप जब भी आलरा के आसपास विशाखा पटनम या उडिसा में कौरापूर डिस्टिक में आएं तब इस दोरा केव को ज़रूर देखें क्योंकि ये हमारे देश की एक बहुत ही दुलब धरोहर है और यहां से एक नदी का उसकम भी है और यहां पर खोडी ये जूने पथर के तारन ही ये सारी एव ने इस तरह से अकार लिया है तो आप जब भी यहां जाएंगे तो आप एक अलद ही दुनिया और एक पत्थर हैं जो कि पानी के गिने से पानी के जिसाव से यहां बंगते हैं और इसी केव में एक अंदर जो उपर चड़कर सीडिया है वहां तक जाने के लिए एक मंदिर है और इस कूफा के स्टार्टिंग पॉइंट पे भी एक मंदिर है नवंबर और दिसंबर के महीने में य जब भी गरम जगह है और विशाका पटनम से अगर आपने आना है तो आप यहां के लिए बोरा स्टेशन है ट्रेन भी ले सकते हैं और जब भी यहां आएं अराकू वैली में तो आप कॉफी प्लांटेशन या वो तो देखी सकते हैं साथ ही साथ इसके पास जो वाटर फॉल् कि अपर बोरा केव के भी नजारे ले सकते हैं यह बहुत ही प्राचीन और एक केव है और यह देखी किस प्रकार से यह पूरे लाइन स्टोन की जो केव है उसके उपर पानी क्योंकि कुछ जगह से गिता है और उसके कारण ही अखरती हमनी और यह था हमारे काम का सब्सक्रत कर दो कर दो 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 आदेखी को यह पूरे कर दो दो कर दो कर दो